पीछे चौरहा देख रहे हैं पूरा चौरहा यहां का पूरा देख लीजे यहां पे लकडी की इतनी दुकाने हैं कि आप गिंते गिंते सा आप ठक जाओगे लेकर खतम नहीं होंगी पूरा आप देखे उधर पूरा भी तक वहां से हम लोग आ रहे हैं वहां पे पूरा पापा थे दुकान पर कब से आने शरूर है तुमरा पान साल से उपर पढ़ाई उड़ाई करने जाते हो कहां पढ़ते हो बरकाई स्कूले में के बीरा एकाडमी नाम है और यह देखी किस तरी अच्छा कितने में विखता है कैसे कुछ हिसावस अब जानते हो कितने में विखता है 600 रुपया कुंटल बिखता है यह तो कोई आता है यहाँ पर अफे यहां पर जलाने के लिए लाते हैं और भी क्या-क्या चीजें लकड़ी के बारे में और बहुत हैं बताको किस टरीके का करने लोग कोई काम करते हैं कर करते हैं अच्छा आभी कोई अब नहीं है यहां पर यह तरीके से यहां पर विक्री होती है यह मसीन है और यहां पर तमाम लकडी के कारोबार होते हैं इतना लकडी कहां से आ जाता है अब यहां पर पांच मसीन पर चिलाता है अच्छा तो यह आपके वह भी दुकान है यह सिर्फ यह हैं अपकी दुकान कौन सी है यह यह भाई है हम अपने छित्र की जितने भी लोग यह जानने आया है कि गोरकपूर में भाईया क्या है उन्हें बताने आया है कि गोरकपूर में एक ऐसा ही जिसे कहा जाता है लकडी उद्योग का कही न कहीं यह बहुत बड़ी जगह है और आप पूरे चोराहे पर आप घूम सकते हो मेरे साथ धीरे-धीरे कैमरा पर सनाये हम दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से आप जहां तक नजरे दोड़ाएं वहां तक आपको लकडी के समान मिल चुके हैं लेकिन वही बात होती है कि दूर के ढोल सुहावने होते हैं हम दूसरी जगहों पर जाके कवर कर लेते हैं लेकिन अपने छेतर में एक ऐसी जगह है जहां पर लगडी का उद्योग किस तरीके से फूल रह है फल फूल रहा है और यहां पर इक तमाम दुकाने हैं आप मैं दीखाना चाहता हूं यह चोटी सी दुकान थी का ना बचाचापके लकडी उद्योग की बात करने वाले हैं हमारे साथ कुछ युआ है भाई क्या नाम है आपका यह बताओ यह लगडी पूरा चौरहे पे ह पूरा मतलब जहां तक यह रहे बहुत पहले से हैं अच्छा पहले कितने में पढ़ते हो सब्सक्राइब नाइन ने पढ़ते हो तो परिवार के स्टिपिक कही न कहीं से चलती है लकडी उद्द्योग से ही चलती है परिवार में और भी लोग और भी काम करते हैं नहीं भाई फोर पीकप चलाते है और अबू पेड़ गटाते है अच्छा तो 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 यहां पर मुझे जाना है कि क हकरहीं में लगडी उद्द्योग क्यों इतना आता चलता है पूरा यहां पर जितनी दुकाने मैं वहां से आ रहां पूरा उधर भी देख रहां पूरा लाइं से पुर कोई जानकारी है अपके पास नहीं जानकारी नहीं है यह देखिए तमाम से युगा है तमाम से लोग है और हमें यह जानने आये हैं कि किस तरीके से लकड़ी उद्योग इस छित्र में हमारे छित्र में फल फूल रहा है लोग जितने भी हैं वो कहीं न कहीं इस छित्र में आत खंठ आएगा को जानकारी आके कि जैसे जैसे उख्वत ग्राम प्रधान गाउवाला होता है अभी कुछ दिन पहले नगर निकाय चुनावान नगर पंचया चुनावा है क्या नगर पंचया चुनाव के यह जगह है ककरहीं गोला राइंतरगत अच्छा नाम अपका अरबाज भाई यह बताओ मुझे मैंने उनसे पूछा एक सवाल कि यहां पे इतनी जादे लकड़े उद्द्यों कि क्यों हावी है यह मैं पूछ रहा हूं कितनी उमर हो गई होगी अठाए साल कितने सालों से आप यह सब ऐसा ही देख रहे हैं हम देख रहे हैं मितलब 5-6 साल से इसे पहले लगड़ी की दुकाने थी वह बहुत कम थी अभी जाए पहले से कम हो गई है क्यों कि अतना कुछ फाइदा नहीं है कहते हैं कि हम सब्सक्राइब करने को जानते का सिद्र रे कुछ तमाम धाने हैं लोगों से बात कर हैं हमारा वीजन यह होना चाहिए कि अपनी चैत्र में ऐसी बीजग में जहां का लकड़ी उद्योग कहीं न कहीं पूरी तरह से यहां पे प्रसारीत है आप तक अपनी नजरें वहां पर करेंगे वहां तक पूरा लपकड़ी उद्योग है । लेकिन हम यह दिखाने आये हैं बहुत मसहूर है तो धीरे दिर आगे बढ़ते हैं लोगों से बात करते हैं चुनाओं के बारे में भी बात होगी तमाम सी चीजे पार्टियों के बारे में बात होगी लेकिन उससे पहले हम यह दिखाना चाहते हैं कि किस तरीके से ककरही चोराहे पे पड़ावली चोराहे पे कि तरीके से लकडी उद्योग प्रसारी थोड़ा है लोग भी मिलेंगे लोगों से बाते होंगी हमें हमारा मकसद सिर्फ यही है कि लकडी उद्योग के बारे में थोड़ा सा जानकारी रखना